तो वेलकम बैक जनाब इन DOUM Coding चैनल। जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस चैनल पे Html कोर्स चल रहा है और आज है डे फोर। डे फोर में हम लोग सीखने वाले हैं यहाँ पे जनाब हेडिंग्स के बारे में। अब जो heading tag होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट टैग होता है Html के अंदर। आपको 90% वेबसाइट में हेडिंग मिल जाएगी और सभी हेडिंग्स को यूज़ करने के लिए heading tag का यूज़ किया जाता है Html के अंदर। विदाउट heading tag कोई भी हेडिंग नहीं दी जा सकती किसी भी वेबसाइट में, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टैग है, इसको स्किप करने की कोशिश मत कीजिएगा। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गंवाए। तो जनाब हम लोग आ चुके हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पे। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे heading tag हम लोग Html coding के अंदर यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अपने कोडिंग एडिटर को खोल लेंगे, ठीक है। अब इसमें हम लोगों को समझना है कि heading tag कैसे यूज़ किए जाते हैं। तो heading tag कैसे लगाना है ये तो उसको बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि हेडिंग टोटल होती है छः टाइप की, ठीक है। तो सबसे पहले होती है heading 1, ठीक है, और सबसे आखिरी होती है heading 6। अब जो heading 1 होती है ये सबसे बड़ी होती है और heading 6 जो होती है सबसे छोटी होती है। अभी मैं आपको पूरी की पूरी कंपैरिजन करके दिखा दूंगा 1 से लेकर 6 तक का, क्योंकि एक सबसे आपकी बड़ी है जैसा कि मैंने आपको बताया, और छठी नंबर वाली सबसे छोटी होती है। तो यहाँ पे ऐसे लाइन से लाइन चलती है, मतलब यहाँ से ऐसे बड़े से छोटे की तरफ चलती है इस तरीके से। तो चलिए यहाँ पे मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको इस तरीके का ब्रैकेट ओपन कर लेना है less than and greater than का। अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ओपन करते हैं heading 1 को, तो आपको लिखना है h1, सिर्फ इतना आपको लिखना है। अब यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं heading 1, ठीक है। तो हम लोग इस तरीके लिख देते हैं heading 1 और इसको हम लोग क्लोज कर देते हैं। तो ब्रैकेट बनाना है आपको, ऐसे यहाँ पे स्लैश का निशान लगाना है और heading 1 को क्लोज कर देना है। अभी मैं इसको ओपन करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है heading 1, h1 जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो heading 1 कुछ इतनी बड़ी दिखाई देती है और इतनी मोटी, इतनी डार्क दिखाई देती है। heading 1 का आप जब यूज़ किया करिए जब बहुत ही इंपॉर्टेंट किसी चीज़ को दिखाना हो। मान लीजिए आप कोई वेबसाइट बना रहे हो, वहाँ पे हेडिंग देनी होती है, तो जब कोई ऐसी वर्ड हो, कोई ऐसी चीज़ हो जिसको आपको बहुत ही एम्फेसाइज करना हो, लोगों को बहुत ही ज़्यादा फोकस में लाना हो, तब आपको heading 1 यूज़ करनी चाहिए। क्योंकि आपने सुना होगा S C O, S E O क्या होता है? सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। तो जो आपका गूगल होता है वो SEO के बेस में ही आपकी वेबसाइट को रैंकिंग कराता है, ठीक है। तो SEO ये कहता है कि आपकी जब है यहाँ पे heading 1 जिस जगह पे पड़ी होती है उस वर्ड को हम लोग, उस सेंटेंस को बहुत ही इंपॉर्टेंट समझते हैं, SEO का कहना होता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट समझता है अगर आपने heading 1 लगा दिया। अब मान लीजिए कोई आपकी वेबसाइट है किसी टॉपिक पे, मान लीजिए आपकी फूड के ऊपर आपने किसी वेबसाइट को बनाया है और वहाँ पे आप मान लीजिए किसी मोबाइल को, मोबाइल वर्ड को heading 1 से लिख देते हो, ठीक है, तो वहाँ पे बहुत ही गलत हो जाएगा। मान लीजिए मोबाइल वर्ड को हमने heading 1 से लिख दिया तो समझिए कि वेबसाइट तो फूड की है पर हमने मोबाइल वर्ड को heading 1 से लिख दिया, तो यहाँ पे जो हमारा SEO है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, वो मोबाइल को, मोबाइल वर्ड को ऑप्टिमाइज कर लेगा और उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझ लेगा। और अपनी वेबसाइट पे यहाँ पे मोबाइल जब आप कहीं कोई सर्च करेगा तब आपकी वेबसाइट आएगी, ना कि फूड सर्च करने पे। तो यही चीज़ है कि आप जिस वर्ड को ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिखाना चाहते हैं उस वर्ड को हेडिंग वन से डिनोट कीजिए। चलिए अब बाकी हेडिंग्स को भी मैं यहाँ पे शो कर देता हूँ। अब यहाँ पे लिखते हैं हेडिंग टू, ठीक है। तो जिस तरीके हेडिंग वन लिखा था सेम उसी तरीके लिखना है, ब्रैकेट ओपन करना है लेस देन ग्रेटर देन वाला। अब यहाँ पे आपको एच टू लिखना होगा क्योंकि आप हेडिंग टू यूज़ कर रहे हैं और हम लोग हेडिंग यहाँ पे लिखेंगे हेडिंग टू, जिससे हम लोगों को समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग ने एच टू लिख दिया, उसके लास्ट में यहाँ पे हेडिंग टू लिखेंगे तो समझ में आएगा इससे कौन सी हेडिंग वन है कौन सी हेडिंग टू है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग ने लिख दिया हेडिंग टू और क्लोज कर देंगे इसको ऐसे स्लैश का निशान लगाकर, ठीक है। अब आपको हेडिंग टू दिखा देता हूँ। हेडिंग टू उससे कम इंपॉर्टेंट होती है तो इसको कम देखिए ये साइज़ में दिया गया है, कम डार्क है ये, ठीक है। तो ये आपका हेडिंग वन हो गया, ये हेडिंग टू हो गया। ऐसे ही पूरी सिक्स हेडिंग मैं यहाँ पे आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए मैं जल्दी जल्दी से यहाँ से कर लेता हूँ इस चीज़ को और फिर आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। ओके ओके गाइज, मैंने यहाँ पे पूरी heading one, heading two, heading three, heading four, heading five, heading six, पूरी छः हेडिंग लिख ली है। आपकी html के अंदर टोटल छः हेडिंग्स होती हैं। सबसे पहले आपकी हेडिंग वन और फिर लास्ट वाली हेडिंग सिक्स। तो ये आपकी हेडिंग वन हो गई, ये टू हो गई, ये थ्री, ये फोर, ये आपकी फाइव, ये सिक्स। सेम आपको छः की छः लिखनी होती है, कोई भी चेंजमेंट नहीं होता है। तो ये आपकी लाइन से मैंने लिख दिया है। आप चलिए देखते हैं इसका प्रीव्यू के क्या अंतर होता है हेडिंग वन में और क्या अंतर दिखता है हेडिंग सिक्स में। तो चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। अब ये देखिए लाइन से आ चुकी है, ये आपकी पहली हेडिंग है, ये आपकी दूसरी है, ये आपकी तीसरी है, ये आपकी चौथी है, ये पाँचवीं है, ये छठी है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि हेडिंग वन में कितना अंतर होता है और हेडिंग सिक्स में कितना अंतर होता है। तो हेडिंग वन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जब किसी चीज़ को आप लिख रहे हो अपनी वेबसाइट में तब उसका यूज़ करें। उसके बाद हेडिंग टू का आपको सब हेडिंग करने के लिए यूज़ करना चाहिए और हेडिंग थ्री का आपको कोई सेंटेंस इंपॉर्टेंट दिखाना हो तो आपको करना चाहिए। और लास्ट जो हेडिंग सिक्स है इसको आप बहुत ही छोटी छोटी हेडिंग जैसे कॉलम के बीच में आपको कोई वर्ड को हाईलाइट करना है, कोई सेंटेंस के बीच में कोई वर्ड आ गया उसको हाईलाइट करना है, तब आप कर सकते हो। तो ये आपकी पूरी हो गई एज हेडिंग्स एक से लेके छः तक का। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि हेडिंग कैसे देते हैं। हेडिंग देने का बहुत ही सिंपल तरीका है, इस तरीके से हम लोग लिखते हैं H one, H two, H three और लास्ट में ऐसे स्लैश लगाकर इसको क्लोज कर देते हैं। तो आपको कहीं कोई भी पूछता है तो आप उसको बता सकते हो। अगर आपको कोर्स समझ में आ रहा, पसंद आ रहा तो लाइक कर सकते हो और इस चैनल को कर दो सब्सक्राइब, बेल आइकन के ऊपर, जिससे आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेंगी। और अगर आप थोड़ा सा भी सपोर्ट करते हो तो जनाब बहुत ज़्यादा मोटिवेशन हम लोग को मिलता है और भी चीज़ों को लाने के लिए। और एक चीज़ और कहूँगा कि अभी तक आपको कल वाली वीडियोस में नोट्स नहीं मिल पाए थे कुछ प्रॉब्लम की वजह से, आज से मैंने सारी वीडियोस में नोट्स डाल दिए हैं, तो आप इस वाली वीडियोस के नीचे डिस्क्रिप्शन से जाकर नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो प्रॉपर, बहुत ही डिजिटल नोट्स हैं और उसके बाद में आप उनको रीड करके समझ सकते हो। तो वहाँ पर भी मैंने हेडिंग्स के बारे में बताया हुआ है। तो चलिए अपनी वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही था। Thanks for watching friend, जय हिंद, जय भारत।